आप सभी को chaitra navratri की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएँ। माता रानी की कृपा आप सभी पे बनी रहे और हम लोगों पे भी बनी रहे माता रानी की कृपा। आज मैं बहुत ही छोटी सी पूजा विधि बताने वाली हूँ कि हम लोग chaitra navratri में माता की सेवा कैसे करें और माता की कृपा कैसे प्राप्त करें। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, माता का दीप प्रज्वलित कर लेना है और दीप प्रज्वलित करते समय माता को प्रणाम करिए और कहिए कि हे माता, मैंने आपके नाम का दीप प्रज्वलित किया है और आप हमें बहुत सारा आशीर्वाद दीजिए। उसके बाद ये छोटी सी मैंने वैष्णो देवी माता की मूर्ति रख रखी है, आप लोग देख सकते हैं। इसमें मैंने चुनरी छोटी सी उड़ा दी है और ये छोटी सी चुनरी के बाद आप लोग दो ठो सुपारी गौरी गणेश रख लीजिए। उसमें आप लोग धूप दीप नैवेद्य सब चढ़ा के और पुष्प अर्पित कर दीजिए। उसके बाद में आपको क्या करना है, जो भी आपके घर में भोग प्रसाद हो वो माता को अर्पण कर दीजिए। और अर्पण करने के बाद में माता का एक ये मेरी माता की दुर्गा कवच, श्री सप्तशती दुर्गा कवच है। ये किताब आप लोगों को क्या करना है, इस किताब में दुर्गा चालीसा है। आप लोग रोज़ एक पाठ दुर्गा चालीसा का कर लीजिए और दुर्गा के इसमें आ-, 108 नाम दिए गए हैं, वो माता का नाम ले लीजिए। और दूसरी चीज़ इसमें देवी कवच और अर्गला कवच, कीलक स्त्रोत, ये सब बताए गए हैं दुर्गा सप्तशती पाठ में। तो अगर आप लोगों के पास टाइम है तो आप लोग कर लीजिए, अगर टाइम नहीं है तो आप लोग दुर्गा चालीसा तो आपको करना ही करना है। तो ये इस तरह के आप एक छोटी सी पूजा माता के नाम का कर लीजिए। और पूरी पूजा करने के बाद माता की आरती ज़रूर दोनों टाइम आपको करना है। ओम जय अम्बे गौरी, ये आरती आप लोग कर लीजिए। उसके बाद में अगर आपसे माता का कोई भजन बनता है ना, तो छोटा सा माता को भजन सुना दीजिए। ढोल बाजे मजीरे बाजे, आज मैया के द्वारे सहनाई बाजे। ढोल बाजे मजीरे बाजे, आज मैया के द्वारे सहनाई बाजे। मैंने हरवा मंगाया बड़ी दूर से, मैंने माँ को पहनाया बड़ी प्यार से। माँ खुश हो गई, माँ प्रसन्न हो गई, मेरी पूजा से ढोल बाजे, मंजीरे बाजे, आज मैया के द्वारे शहनाई बाजे। सभी को प्रणाम। माता रानी की कृपा हमारे पूरे परिवार और आप लोगों के परिवार पर बने रहे, ऐसी मैं शुभकामनाएं करती हूँ। सभी को राम राम, जय माता दी, ओम नमः शिवाय, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, प्रणाम।